तो देखिए आज का कुशन बहुत ही इंटरेस्टिंग है यहां पर क्या करना है कि 3 कितने बार है 5 बार इसका वर करना है और यहां पर 3 कितना है 7 बार है इसका वर करना है तो मतलब कि 3 की पुर्णा बिक्ति रहेगी तो उसका वर करने का सबसे असान तरीका मैं आज इस क्लास में आपको बताऊंगा तो आप इस तरीके से अब हल करेंगे तो साया 3 या 5 सेकेंड में आप हल कर पाएंगे मेरा ही विश्वास है कि इस आप 3 के माध्यम से आप हल कर पा तो चलिए देखते हैं तरीका क्या है वह ओ देखिए अ पर मतलब एवद्हिक कर पाएं तो užद्गे इसका से अब चलिए इसको जानते हैं देखिए यहाँ पर O का मतलब है 1, Z का मतलब है 0, E का मतलब है 1, Y का मतलब है 9 तो देखिए, पहली सवाल आपको ले लिजे, क्या है? 3, 3, 3, 3, 3, 3, का होल वर्क करना है, ठीक है? तो नियम क्या है? O, Z, O, Z मतलब कि जो भी 1 है, 1 को क्या करेंगे? कि जितने बार ये पुर्णा बित्ती रहेगे, जितने बार आए रहेगा, उससे 1 कम लिखेंगे मतलब 1, 2, 3, 4, 5, 5 टीजिट है, तो 1 को 5 के इस्थान पे 4 अंक लिखेंगे मतलब 1 कितने बार? 4, 1, 2, 3, 4, ये 5 है, तो 4 बार, ठीक, 0 रहेगा, 1 बार, ठीक और 8 कितने बार? ये जो 5 गिनेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 5 बार है, मतलब 8 को 4 बार लिखेंगे, 8, 8, 8, 8, 8 और 9, 9, ठीक, अब ये हमारा एंसर, देखिए, आपको समय लगा? नहीं, तो देखिए, आप इस तरीके के माध्यम से आप हल कर सकते हैं, तो देखिए, अगला क्या है कुशन? 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, ये 7 बार, ठीक, 7 बार है, तो 7 बार है, तो क्या करेंगे? 7 की जगह, 6, 6 बार 1, तो इसका जएगा, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, कितना हुआ? 6, आप देखिए, 0, 1, तो फिर इसके बार, 8 कितना है? अब ये कितना 7 है? तो 6 बार, 8 लिखेंगे, 8, 8, 8, 8, 8, 8, 6 बार हुआ, और ये 9, 1, ठीक है? तो आपको ये प्रोसेस आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा, तो देख रहे हैं कितना ही सरल है, और साइद आपको दे दिया जाए, तो इस ट्रिक के मादम से, 3 या 5 सकिन में आप इसको हल कर पाएंगे, तो उमीद करते हैं, ये आप लोगों को ज़द पसंद आया होगा, हलो दोस्तों, यदि आप इस क्लास को देख रहे हैं, यदि आप इस क्लास को देखने से, यदि आपको कोई जनकारे मिली हो, तो प्लीज लाइक और सेट कीजिए, और हमारे इस क्लास चानल को आप सस्क्राइब करके, बेल आइकन को प्रिस कर देजिए, किनकि प्रतेक क्लास में एक नए-नए सवाल के साथ हाजी राते हैं क्लास को देखने के लिए थाइंक्यू